Homoeo reader के यूट्यूब चैनल पर मैं आपका स्वागत करता हूँ। आज की जो हम अपडेट लेकर आए हैं वो राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग से है, यानी कि नेशनल कमीशन फॉर होम्योपैथी से है, जिसमें कि नेक्स्ट एग्ज़ाम के लिए जो आ रहा था नेक्स्ट एग्ज़ाम यानी कि नेशनल EXIT एंट्रेंस टेस्ट, यानी कि जब आप bhms कर लेंगे तो उसके बाद जो है आपको bhms करने के बाद एक एग्ज़ाम देना होगा, उसके बाद ही आपका registration as a homeopathy physician होगा। तो उसके बारे में क्योंकि अब गजट जारी हो चुका है तो जनरली जो है गजट में बहुत सी चीज़ें थी कि ये कब से लागू होगा, तो उसके लिए जो है नेशनल कमीशन फॉर होम्योपैथी ने जो है एडवाइजरी जारी करी है और उसमें उन्होंने ये बताया है कि ये नेशनल जो एग्जामिनेशन है, नेशनल EXIT टेस्ट है, ये कब से होगा उसके बारे में इन्होंने अब बता दिया पूरी तरह से कि कौन से ईयर से शुरू होगा। तो उसके बारे में आइए हम आपको जानकारी देते हैं। देखिए 14 दिसंबर 2023 का है नोटिफिकेशन, यानी कि कल का है। तो इसमें national commission for homeopathy regulation 2023 national exit test registration, इसमें इन्होंने बता दिया है कि देखिए practitioner who have been already registered, वो प्रैक्टिशनर जो पहले से रजिस्टर हो चुके हैं एज ए फिजिशियन या जिन्होंने अपना इंटर्नशिप नोटिफिकेशन आने के पहले पूरा कर लिया है, उनको जो है नेशनल EXIT टेस्ट में अपीयर होने की ज़रूरत नहीं, यानी कि उनको नेशनल EXIT टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं होगी, EXIT टेस्ट की ज़रूरत नहीं होगी। अब EXIT टेस्ट की ज़रूरत किन लोगों को होगी इसके बारे में नेशनल कमीशन फॉर होम्योपैथी ने पूरी तरह से क्लियर कर दिया है। इसमें इन्होंने लिखा है कि जो वो स्टूडेंट जिन्होंने अपना इंटर्नशिप, इंटर्नशिप जो है जिस दिन गजट जारी हुआ उसके पहले उन्होंने ज्वाइन कर लिया है, उनको भी नेशनल EXIT टेस्ट में शामिल होना की ज़रूरत नहीं है। यानी कि आज जिन लोगों ने जब गजट जारी हुआ था उसके पहले, गजट पब्लिकेशन के पहले जिन लोगों ने अपना इंटर्नशिप में ज्वाइन कर लिया, इंटर्नशिप ज्वाइनिंग कर ली है, उनको नेशनल EXIT टेस्ट की देने की ज़रूरत नहीं है। उन लोगों को नेशनल EXIT टेस्ट देने की ज़रूरत है उन इंटर्न की जिनकी इंटर्नशिप 29/11/2023 यानी 29 नवंबर 2023 से शुरू हो रही है या 29 नवंबर 2023 के बाद शुरू होगी, उन सभी लोगों को नेशनल EXIT टेस्ट देने की ज़रूरत पड़ेगी, यानी उनके लिए अनिवार्य है। तो ये बहुत ही बड़ी बात है, ये ध्यान से सुन लीजिए कि दिल जिन लोगों का 29 नवंबर 2023 से या 29 नवंबर 2023 के बाद इंटर्नशिप पूरा इंटर्नशिप शुरू हो रहा है, उन लोगों को नेशनल EXIT टेस्ट में अपीयर होना अनिवार्य रहेगा। यानी कि कुल मिला के ये आपको बता देना चाहते हैं कि अगर किसी का 28 नवंबर 2023 को इंटर्नशिप पूरा हुआ, शुरू हो रहा है, उनको इसके लिए ज़रूरत नहीं है, उनको नेशनल EXIT टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं। 27 को शुरू कर रहे हैं उनको देने की ज़रूरत नहीं है, या जो लोग इंटर्नशिप कर रहे हैं उनको भी देने की ज़रूरत नहीं है। उनतीस ग्यारह दो हज़ार तेईस या उसके बाद जो लोग इंटर्नशिप ज्वाइन करेंगे उन लोगों को इसको देने की ज़रूरत रहेगी, नेशनल EXIT टेस्ट देने की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। तो ये जो है बहुत ही ज़रूरी चीज़ है कि आप लोगों को ये बता देना चाहते हैं कि जो लोग उनतीस ग्यारह दो हज़ार तेईस को या उनतीस ग्यारह दो हज़ार तेईस के बाद अपना इंटर्नशिप पूरा कर रहे हैं वही लोग नेशनल EXIT टेस्ट देंगे। उसके पहले जिन लोगों का पूरा हो चुका है या जो लोग ज्वाइन कर चुके हैं उनको भी देने की ज़रूरत नहीं है, उनको रजिस्ट्रेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंस अपडेट है और ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। Homoeo Reader देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।